जिस तरह से इंडिया वाले क्रिकेट के दीवाने हैं, उसी तरह से बांग्लादेश में भी क्रिकेट के दीवाने हैं, क्योंकि बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने 2019 वर्ल्ड कप के अपने शुरुआती मैच में दक्षिण अफ्रीका को हरा दिया है। इसी बीच बांग्लादेश के कप्तान मुर्तज़ा ने पूरी तरह से ये जानकर शांत रहने के लिए कहा कि कन्सिस्टेन्सी बांग्लादेश का हॉलमार्क नहीं है। वर्ल्ड कप के अपने शुरुआती मैच में बांग्लादेश के दक्षिण अफ्रीका को हराने के बाद न केवल टीम में बल्कि पूरे देश में जश्न का माहौल है। बांग्लादेश के कप्तान मुर्तज़ा ने शांत रहने के लिए कहा। बांग्लादेश ने ओवल में 330 रनों का स्कोर किया है और फिर दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ अच्छी गेंदबाजी करके 21 रनों से एक यादगार जीत के साथ अपने वर्ल्ड कप अभियान की शुरुआत की। उन्होंने कहा, एक और बात यह है कि हमारे खिलाड़ियों का शांत रहना बहुत ज़रूरी है। हमने सिर्फ एक मैच जीता है, अभी आठ मैच बाकी हैं। यह जीत अब हमें इस टूर्नामेंट में कहीं भी नहीं ले जा सकती, इसलिए मुझे नहीं लगता कि अभी हमें बहुत उत्साहित होना चाहिए। अभी भी काफ़ी लंबा रास्ता पड़ा है। बांग्लादेश के कप्तान चाहते हैं कि उनकी टीम सेटल हो जाए और आगे की ज़्यादा ना सोचे। जैसा कि उन्होंने कहा, अगले मैच पर ध्यान देना बेहतर है। हमें न्यूजीलैंड के खिलाफ अपने अगले मैच की प्लानिंग करनी होगी और हमें ये पक्का करना होगा कि हम उन प्लान्स को पूरा करें। हमें उसे अधिक इम्पोर्टेंस देनी चाहिए। मुर्तज़ा वर्ल्ड कप के मुकाबले में रियलिस्टिक दिखने की कोशिश कर रहे थे, जहां हर दस टीमों को मैदान में एक दूसरे से खेलना होता है, कभी डाउन भी चले जाते हैं और हम हर मैच में हाई इंटेंसिटी के साथ नहीं खेल सकते। हमें ये पक्का करना होगा कि खिलाड़ी चोटिल ना हो। अगर हर कोई फिट रहता है तो ये हमारे लिए अच्छा होगा। यह हो सकता है हर मैच में ऐसा नहीं होगा, यह पक्का है, लेकिन अगर हर कोई अपना बेस्ट देता है तो हमारे पास बहुत कुछ बेहतर करने की एबिलिटी है।